अब इसके बाद जो अगली चीज है वो सबसे इंपॉर्टेंट है रेट्रोवायरस। अब मेरी बात ध्यान से सुनेगा, आप लोगों को माइक्रो ऑर्गेनिज्म या सूक्ष्म जीवों के इस चैप्टर में जो क्वेश्चन दिए जाएँगे ना, ज्यादातर वो वायरस से इन्फ्लुएंस होंगे, वायरस से संबंधित क्वेश्चन होंगे, क्योंकि कोरोना के माहौल ने वायरस चैप्टर को एकदम से हाईलाइट करा सा दिया है, तो इसलिए वायरस से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। तो अब जो मैं बताने वाला हूं ये वही चीजें हैं, जैसे रेट्रोवायरस। तो आपने कभी नाम सुना होगा, एड्स बीमारी जो आपको होती है वो इसलिए आपको होती है क्योंकि आपके ब्लड में एचआईवी वायरस एंटर हो जाता है। और जी हाँ, एचआईवी वायरस जो है इसी को रेट्रोवायरस भी कहते हैं, एचआईवी वायरस को रेट्रोवायरस भी कहते हैं। अब रेट्रोवायरस क्यों कहते हैं, इसके लिए जो साइंटिफिक कारण है वो ये है बेटा जी कि एचआईवी वायरस, जैसे कि आप चित्र में देख रहे होंगे, ये एचआईवी वायरस का चित्र है। एचआईवी वायरस में जो आप ये रेड कलर में देख रहे हैं, ये दरअसल में सिंगल स्ट्रक्चर आरएनए है, एक सूत्रीय आरएनए है। निश्चित रूप में आरएनए जो रेड कलर में आपको दिख रहा है, यदि ये प्रोटीन के द्वारा चारों ओर से घिरा होता है, कहने का मतलब है कि एचआईवी वायरस में जो जेनेटिक मटेरियल है, जेनेटिक मटेरियल का मतलब जैसे हमारे शरीर में आत्मा या सोल ही सबसे इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से किसी भी वायरस में उसका जेनेटिक मटेरियल ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो एचआईवी वायरस के अंदर जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, आरएनए, और यदि वो चारों तरफ से प्रोटीन के जरिए घिरा हो, और प्रोटीन में भी इंटरव्यू में पूछने लगे आजकल ग्लाइकोप्रोटीन, तो फिर इस तरह के वायरस को हम रेट्रोवायरस कहते हैं। मतलब रेट्रोवायरस जो है एचआईवी वायरस को सिर्फ इसलिए हम कहने लगे क्योंकि जेनेटिक मटेरियल आरएनए है और चारों ओर प्रोटीन से घिरा है। ये चीज हमको उसने बताई थी सबसे पहले जिसने एड्स का फुल फॉर्म सबसे पहले बताया था और जिसने एचआईवी का भी फुल फॉर्म सबसे पहले बताया था। तो एड्स टर्म देने वाला व्यक्ति और एचआईवी टर्म देने वाला व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि है रॉबर्ट गाले। तो ये चीज आप जरूर याद रखेंगे। अब आती सबसे काम की बात, आपसे यदि पूछा जाए कि ज्यादातर कम्युनिकेबल डिसीज, ज्यादातर संक्रामक रोगों का टीका बन चुका है, एड्स का आज तक टीका क्यों नहीं बना या एड्स की वैक्सीन क्यों नहीं बनी आज तक, तो आपको इस सवाल का जवाब जो है इसी स्ट्रक्चर में मिलेगा। अच्छे से देखिएगा, इस स्ट्रक्चर में आपको जो ये ब्लू डॉटेड स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, दरअसल में ये एक एंजाइम है जिनको कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम ही एच I V virus को बहरूपिया बना देता है, या एचआईवी वायरस हर बार अपना साइज एंड शेप जो है चेंज कर लेता है due to the presence of this particular enzyme, नाम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसको इंग्लिश में कहते हैं प्लियोमॉर्फिक प्रॉपर्टी, हिंदी में कहते हैं बहरूपियापन। तो हर बार जो हम दवा भेजते हैं वो पर्टिकुलर किसी एक शेप के वायरस को डिस्ट्रॉय करने के लिए ही बनाई जाती है, लेकिन जैसे ही ब्लड स्ट्रीम में कोई मेडिसिन जाती है, ये जो वायरस है एचआईवी वायरस या रेट्रोवायरस, ये अपना साइज एंड शेप चेंज कर लेता है इस एंजाइम के कारण जो ब्लू डॉट में आपको दिखा रहे हैं। इसलिए हम इसको क्या कहते हैं बेटा जी, इस वजह से आज तक कभी भी इसका वैक्सीनेशन नहीं हो पाया है, मतलब एचआईवी वायरस का या एड्स का हम वैक्सीन नहीं बना पाए हैं, क्योंकि एचआईवी वायरस हर बार अपना आकार परिवर्तित कर लेता है ऐसे। अब इसके बाद जो चीज मुझे आपको समझानी थी ये है वो दो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला है Viroid और दूसरा जो है ये है prions. अब ये Viroid और prions क्या होते हैं, मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिएगा। यदि आपको एक चीज समझ में आ गई, Viroid यदि समझ में आ गया तो prions आप जस्ट अपोजिट लिख सकते हैं, मतलब दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्ट हैं, दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं। कैसे, समझिए जरा। Viroid क्या होते हैं? सबसे पहले Viroid जो है उसके खोजकर्ता का नाम है डाइनर। 1971 में इसको खोजा गया था। मतलब जब स्पेस कमीशन बन रहा था, स्पेस डिपार्टमेंट बन रहा था हिंदुस्तान में, उससे ठीक एक साल पहले स्पेस कमीशन बना था 1972 में। आप ध्यान से सुनिएगा, यदि आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये मान लीजिए एक वायरस का स्ट्रक्चर है। इस वायरस के स्ट्रक्चर में ये ये कहलाता है प्रोटीनियस कोट, या इसी को हम कहते हैं कैप्सोमियर। तो यही दरअसल में कैप्सोमियर कहलाता है, इसी को कैप्सिड कहते हैं। और ये जो है, जो आप ये रिंग लाइक या फिम्ब्री लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये प्रोटीन से मिलकर बनी संरचना है। मतलब ये प्रोटीनियस खोल होता है या प्रोटीनियस आउटर स्ट्रक्चर होता है। तो याद रखिएगा, कैप्सिड या कैप्सोमियर जो है ये है। और जो अंदर आप देख रहे हैं ये single thread like structure, this is called as RNA, मतलब जेनेटिक मटेरियल। अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिएगा, यही है पूरा का पूरा खेल। मतलब यदि आपको Viroid को और prions को यदि आपको लिखना है, और ये चीज देखिएगा एक या दो सालों में आपको लिखने को मिलेगी मेंस में थ्री मार्कर में, तो आपको यही चीज सबसे इंपॉर्टेंट लिखनी पड़ेगी कि कैप्सिड या कैप्सोमियर, मतलब ये वाला स्ट्रक्चर किसी वायरस में यदि ना हो, सिर्फ और सिर्फ हो जेनेटिक मटेरियल, तो फिर हम कहेंगे उसे Viroid. और याद रखिएगा ये जेनेटिक मटेरियल में भी इतना पावर है कि ये डिसीज पैदा करने की ताकत रखता है, मतलब लोगों को इन्फेक्शन दे सकता है। तो आपसे सिर्फ दो चीजें याद रखनी है आपको, कैप्सिड या कैप्सोमियर यदि एब्सेंट हो, मतलब ये आउटर सेल जो है ना हो, जेनेटिक मटेरियल जो हो वो प्रेजेंट हो, तो इसी को कहते हैं दरअसल में Viroid. और सबसे छोटा सिंगल स्ट्रैंड क्या होता है, आरएनए है। और सबसे लास्ट में प्लांट के डिसीज के लिए ये जो है रिस्पॉन्सिबल होता है।
तो जो पोटैटो में फ्यूजीफॉर्म डिसीज होती है, जिस वजह से जो आलू होते हैं वो मुड़ जाते हैं, वो इसी के कारण मुड़ जाते हैं, वायरस के कारण नहीं, वायरस के जेनेटिक मटेरियल के इंफेक्शन के कारण, जिसको हम क्या कहते हैं, Viroid. अब बिल्कुल सिंपल सी चीज है, इसी का जस्ट अपोज prions किसे कहते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनेगा। सबसे पहले prions की खोज किसने की है? प्रुशिनर ने की है। ये वन लाइनर फैक्ट हो गया। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यदि ये कैप्सिड या कैप्सोमियर संरचना जो है ये हो, कैप्सिड या कैप्सोमियर संरचना जो है यदि ये हो, प्रेजेंट हो, और जेनेटिक मटेरियल यदि ना हो, जेनेटिक मटेरियल यदि ना हो, तो फिर इसे हम कहेंगे कि सिर्फ और सिर्फ बॉडी है, सोल नहीं है, क्योंकि जेनेटिक मटेरियल ही तो असल मायने में सारे के सारे कामों के फंक्शनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इस तरह से यदि किसी वायरस में सिर्फ जेनेटिक मटेरियल ना हो, ओनली कैप्सोमियर या कैप्सिड हो, तो फिर इसे हम कहते हैं prions. तो याद रखिएगा, अगर कभी आपसे पूछा जाए कि prions क्या हैं, तो आपको ये दो चीजें सबसे पहले लिखनी है। और लास्ट में प्रोटीनियस संक्रमण कारक होता है, मतलब प्रोटीनियस इन्फेक्टियस एजेंट होते हैं, मतलब ये जो चीज होती है ये ग्लाइकोप्रोटीन से मिलकर बनती है और ये भी इन्फेक्शन कॉज करने के लिए सफिशिएंट है। याद रखिएगा, Viroid एंड prions बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद एक क्वेश्चन आता है जीवाणु भोजी। कई बार जीवाणु भोजी का नाम सुनकर हमको लगता है ये जीवाणु है, ना जी ना, ये जीवाणु नहीं है, कोई बैक्टीरिया नहीं है, दरअसल में ये है वायरस। परंतु वर्ड जो लिखा है ना बैक्टीरिया, या बैक्टीरियो से ये वर्ड शुरुआत होता है, इसका मतलब है कि है तो वायरस बैक्टीरियोफेज। जीवाणु भोजी दरअसल में एक वायरस है जिसका सबसे फेवरेट फूड होता है बैक्टीरिया, है वायरस लेकिन बैक्टीरिया को ईट करता है, और स्पेशली जो गंगा नदी के जल को अस्वच्छ बनाते हैं, जो गंगा नदी में जो बैक्टीरिया हैं, निश्चित रूप में गंगा के पानी को जो इम्प्योर करते हैं, उन्हीं को ये वायरस जो है फूड के रूप में इंटेक करता है और निश्चित रूप में गंगा के जल को स्वच्छ बनाता है। तो आपसे अगर कभी पूछा जाएगा बैक्टीरियोफेज, तो आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज लिखनी है कि गंगा नदी का जल जो है वो स्वच्छ होता है बहुत से बैक्टीरियोफेज मतलब वायरस के कारण, और ये जो वायरस होते हैं बैक्टीरियोफेज, जिसको हिंदी में कहते हैं जीवाणु भोजी, गंगा नदी को जो अशुद्ध करने वाले जीवाणु होते हैं उनका भक्षण करते हैं ये बैक्टीरियोफेज। तो ये चीज आप याद रखेंगे कि एक वायरस है जो बैक्टीरियल सेल को या जो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होते हैं पोल्यूशन के लिए गंगा रिवर में, उनको दरअसल में न्यूट्रिशन के रूप में इंटेक करता है।
अब इसके बाद ये उसका चित्र है और ध्यान से सुनिएगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा हूं, ये उसका हेड है। ये दरअसल में बैक्टीरियोफेज में एक एग्जांपल है टी फोर, तो टी फोर बैक्टीरियोफेज है और ये उसका हेड है। निश्चित रूप में ये वाला बीच वाला पोर्शन जो है इसको हम शाफ्ट कहते हैं और ये आपको टेल दिख रही होगी। तो याद रखिएगा हेड जो है इसके अंदर है ये जेनेटिक मटेरियल जिसको कहते हैं डीएनए। ये भी आपसे कई बार पूछते हैं कि बेटा जी ये डीएनए या आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता है, बैक्टीरियोफेज में कौन सा जेनेटिक मटेरियल होता है? तो याद रखिएगा क्या है जेनेटिक मटेरियल, डीएनए। लेकिन यदि मैं पूछूं कि Viroid में जेनेटिक मटेरियल है कि prions में जेनेटिक मटेरियल है, तो I think आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि prions में जेनेटिक मटेरियल नहीं होता है, लेकिन Viroid में जेनेटिक मटेरियल होता है, ठीक है।